कि किसी भी नंबर के सम्कों किस तरीके से डिफाइन करते हैं आज उससे रिलेटिटिट में और पर्संस आपको बतारे जा रहा हूं तो तुट जाल से देखीगा प्लीज देखें उस दिन हमने क्या किया था इसके लिए हमारे पास एक जनुरिल फोर्बला है जन्रल फोर्बला मैं आपको डिस्कूस किया था students n into n plus 1 by 2 n उन्हारे पास क्या आता है number of terms से हम represent करते है तो देखिए total number of terms हमारे पास यहां कितनी है students यहां हमारे पास है 10 तो value of n is 10 10 plus 1 divide by 2 कितना जाएगा students 10 into 11 divide by 2 कितना जाएगा हमारे पास 55 ठीक है इसको हम इस तरीके से भी समझ सकते है तो formula हम रप्लाई किया देखिए फर्स्ट ट्रम प्लस लास्ट ट्रम दिवाइट बाएगा टू multiply the number of terms multiply by the number of terms total number of terms कितनी है students हमारे पास 10 अगर हम करेंगे तो हमारे पास से हम यही answer आएगा जो अभी मैंने define किया रहा है ठीक है यह मैंने जो formula आपको बता रहा है इसलिए बता आपको इससे related अपने जो question करने जा रहा हूँ अगर मैं आपको आपको कहता है अगर मैं आपको कहता है तो उसके लिए हम स्यम टैक्निक यूज करेंगे वारे पास क्या है सबसे पहला नंबर को सा है 21 कि इसके बार लास्थ वमिपास क्या है 75 दिवाइड वाइड तू मुल्टीप्लइब दा नंबॉर ऑफ टरस्विश्य करता हूं तुटी बन से लेकर सेवन्टी फाइफ वैसे तो हमारे पाप बहुत सारी जिंडल फॉर्मुले हैं लेकि आप जंडल तरीके से देखिए दिखें अगर मैं काउंटि बच गई फिफ्टी फाइफ देखिए फास्ट ट्रॉंट्स को पाउंट नहीं किया तो मुमारे पास कितन लेकिन आप यहां देखिए जो वन से देकर टुटी थी वह तो मैंने नहीं किया तो मैंने 75 मैं से टुटी को माइनस कर दिया तो मारे पास 55 तांस आगे अगर रूट इसको सोल करें तो कितना आजाएगा students 6 9 divided by 2 multiply 50 तो टो कर दिए students कितना आजाएगा हमारे पार 48 multiply 55 इगे students 48 multiply 55 अगर रूट करेंगे तो मारे पास कितना आजाएगा तो शिक्स जन्रब देखिए अगर आपको multiply बता देखा हूँ आसे देखिए multiply करने के लिए हमारे पास काफी techniques है देखिए डारेक्टर करने कितना आजाएगा फाइफ एड़र 40 ठीक है फोर अब इस तरीके से multiply करना थोड़ा हमारे पास 5 for that 20 plus 40 60 plus 4 64 अब कहने कितना आगा हमारे पास 60 एक बाद मैंने किया एक बाद मैं इसको दोबारा से रिपीट कर देता हूँ यहां से देखिए गार सुलेंट्स क्योंकि सीजी सी बात है हमें सबसे पहले तो एडिशन उसके बाद अगर कि अधर हमें अच्छे से आता होगा देखिए फिर से कर देता हूँ 55 को हमें करना है 48 से multiply करना है तो इसके प्रिक देखिए जगा टाइम नहीं लगेगा पहली स्टेप में हमारे पास एट को 5 से multiply करना है प्लस 5 को 4 से multiply करना है उसके बाद जो भी अंसर आएगा उसमें 4 को add लगना है किक है 8 5 जा 40 plus 20 60 60 plus 4 that is 64 4 then 6 करी last 10 students 4 5 जा 20 20 plus 6 that is 26 तो यह हमारे पास multiply करना है किक है अब इसी तरीकी से तीसरा जो हमारे पास है तीसरा question दें लेते हैं वो भी बहुत ही easy है कैसे देखिए कि मैंने आपको बताया 1 से लेकर 10 तक का सब 55 उसके दिए चोटी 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 बाते मैंने आपको डिसकस किया आपके साथ अब मांगे जी हमें यह पूछा जाता है टू प्लस 4 प्लस 6 प्लस 8 प्लस 10 ठीक है अगर हमें इनका सब पूछा जाता है यह सारे के सारे इवन नंबर से टू फोर शिक्स एट टैन और आप सब्यों को पता यह इवन नंबर कौन से होते हैं जो कूकी टेबल पर डिविजिबल होते हैं तो सारे के सारे हमारे पास के तो सब्सक्राइब करेंगे तो कितना या नंपर यृ ठीक है किस तरीके से हमसे टूर यह narrative कि है किष्ड़ी टो का सब्सक्राइब है एन इुटू एन प्लस बन एवन नमबर का से हमें कभी भी एकर घृट करना होगा तो हम इस तरीके से फैड़ाओ प्लस लेटेंगे एक ओर कर लेते हैं इसफे ले लिटेट तो इस तरीके से यह भी कर लेते हैं देखिए first return क्या है 2 plus last return में हमारे पास क्या है 10 divided by 2 multiply the number of terms और number of terms में हमारे पास कितनी है 1, 2, 3, 4, 5, number of terms कितने students हमारे पास 5 ठीक है अब अब शो calculate करते हैं कितना अगे हमारे पास 12 by 2 multiply 5 कितना आ गया फिर से 30 देखिए यह जो formula मैंने रुकमा घा फर्स ट्रम प्लस लास्ट ट्रम डिवाइड बाए 2 यह formula हम कहीं भी apply कर सकते हैं बस हमें number of terms जोएंगी उनका तुड़ा विशेज जान रखना है देखिए यह अब हमारे पास क्या है मैंने भी formula अप्लाई क्या है और यह जो फर्मुला मैंने आपने बताई डारेक्ट फर्मुला है आप चाहिए उसको पाउंटिक्लाई कर दीजिए ठीक है इसी तरीके से अप्माल लेजिए अगर मैं आपको कहता कि 1 से लेकर 100 तक जितने भी हमारे पास even numbers है उन सभी का सम आपको find out करना है मतलब 2,4,6,8 अगर हमें 1 से लेकर हमारे पास 50 even number होते हैं और 50 और number होते हैं तो इनका सम find out करने के लिए 50 number हो गए हमारे पास पुर्णा क्या है n into n plus 1 n कितना है students 50 और यहां से हमारे पास कितना आजाएगा 50 plus 1 तो कितना है students 50 into 51 अगे 505 तो यह हमारे पास आजाएगा वन से लेकर 100 तक जितनी भी even numbers हमारे पास होंगे उन सभी का सम कितना आजाएगा 2550 तो पोड़ा सा ठीक है students thank you आगे सलते देखिए अब इतव हमने क्या बड़ा कि हमारे पास चितनी की टर्म्स ही 1 से 10 तक हो या 1 से 100 तक हो उन सभी लगाता टर्म्स का सांगा आजाएगे लिए हमने जो फिर्मला युश किया अगे अगे अभी बताया आपको फिर्म्स लास्ट टर्म्स टिवाइड वैड़ घू मुल्टिप्लाई वाई दा नंबर टॉफ्ट तून्स इसके बाद इस तरीके से ओड के बारे में भी डिस्टस कर लेते हैं जो और नंबर ओव टरम्स हमारे पास मतें वह बें डिस्टस नाइए यह सारे के सारे हमारे पास एक से देकर दस के बीच में और आपको पता है सुड़ेंट्स की ओड नमबर हमारे पास क्या होते हैं जो पूपी टेबल पर डिविजीबल नहीं होते हैं तो इन सबी का अगर हमें सम फाइंड आउट करना है वन प्लस प्लस पाइफ प्लस प्लस नाइन कितना आजाएगा स्टूडेंट्स 25 यह मैंने कैसे कर दिया तो इसके लिए हमारे पास जो जर्टल फॉर्मुला होता है जर्टल फॉर्मुला हम्यूज करते हैं स्टूडेंट्स एन स्क्वेर देखिए नमबर तर्स कर लिए एक दो टीम चार पास जो भी हमार आज जो फॉर्म मैंने आपको थोड़े देर पहले बताया था हम वो भी उप्लाई करके दिखा देता हूँ देखिए फस्ट नमबर प्लस लास्ट नमबर डिवाइट वाइट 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 तू मुल्टिप्लाई दद नमबर उटम्स वान तू थी फोर फाइट जा नम कि अधिया द कि इसी तरीके से मारे पर देखें से माली जी यह तो सिर्फ रहें बड़ा सा लिया था 1 प्लस 3 प्लस 5 अगर माली जी इसी तरीके से 50 तक ले लेता सब्सक्राइब प्लस फ्री प्लस पाइफ प्लस सेवन प्लस नाइन प्लस चलता जा रहा हूँ इसे तरीके से प्लस फोटीटाइब करना है और हमें पता है बन से लेकर फिफ्टी तक हमारे पास तो मैंने आपको भी शूट्रिक बताई किया L स्क्वेर्ड ऐए 25 हमारे का ओर नंबर होगे 25 का स्क्वेर करें चैसे इसमें बंगी अपलाय कर सकते हैं दूसरा अब दिखा देता हूं इसको इसको सब्सक्राइब कर लेते हैं इसको चुंद्हिंगा लेते हैं मैं पर दोती चोटी चोटी बाते रिपीट करने ताहूं अगर हम भी वन से लेकर लगाता टम्स हैं या 500 है या 1000 है कितनी भी ज्यादा टम्स है अगर सभी का सम अगर find out करना है तो सब्सक्राइब करने के लिए स्टूर्ट क्या बताना है अगर याद रखे तो भी ठीक है अदर्वाइस यह जो फॉर्मुला मैंने बताया है उससे किसी भी तजी किसे अब सब सब्सक्राइब कर लिए जैसे सब्सक्राइब कर दिया इसका मदलब यह बहुत इजी हमारे लिए जा रहा हूं तो याँ से नेखीर आ सो इच जो से मर्च इने लिए